ओम शांति। आज 16 फरवरी 2023। Aaj ki Murli se बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं पवित्रता का। पवित्रता के गुण को जो जीवन में धारण करते हैं उनकी बहुत महिमा होती है। जो पवित्रता को धारण करते हैं, ब्रह्मचर्य को अपनाते हैं, उनके प्राप्तियां भी बहुत ज़्यादा होती हैं। हद का संन्यास भी जो धारण करते हैं, पवित्रता को अपनाते हैं जीवन में, उन्हें भी कितनी प्राप्तियां होती हैं। उनके अंदर भी पवित्रता का बल होने कारण जो उनके आसपास हिंसक प्राणी भी आते थे वो भी शांत होकर के बैठ जाते थे। ये योग की शक्ति का प्रयोग करते थे। इसीलिए पवित्रता की बल उनके अंदर होने कारण प्रकृति जीत भी बन जाते थे। तो पवित्रता में जितनी महिमा होती है, ऐसे योगी संन्यासी जो होते थे, लोग उनके पास जा कर के उन्हें भोजन भी प्रदान करते थे, उन्हें उनकी महिमा भी करते, उनके चरण भी धोकर पीते। तो अनेक प्राप्ति कराने वाली है पवित्रता की शक्ति, पवित्रता का गुण। और यहाँ बाबा स्वयं परमपिता परमात्मा पवित्रता का सागर, जो स्वर्ग का रचयिता है, पवित्र दुनिया की स्थापना करने जो आया, वो भी हमें बच्चों को कहते हैं घर गृहस्थ में रहते हुए पवित्रता के गुण को जीवन में धारण करना है। इसी में सारी मेहनत है। छोड़ छाड़ कर संन्यासी बन जाना, लेकिन यहाँ पर घर गृहस्थ में रहते हुए अपनी सारी जिम्मेवारियों को संभालते हुए पवित्रता के गुण को धारण करना है। बाबा कहते हैं बच्चों को इस गुण को धारण करने के लिए ज्ञान और योग का बल अपने अंदर जमा करना है, क्योंकि अपनी चेकिंग निरंतर रूप से करते रहना है। माया के तूफान आते हैं, संकल्पों में भी अगर कोई तूफान आते हैं तो उन्हें कर्म में नहीं आने देना। ज्ञान युक्त होकर आदि मध्य और अंत को देखकर अगर कर्म करेंगे तो माया से सदा सेफ रहेंगे। माया के तूफानों में अगर बार-बार आते रहेंगे तो तूफानों में बार-बार मन घिरने के कारण से कमज़ोर हो जाता है। तो अपने मन को कमज़ोर नहीं होने देना है, पवित्रता का बल जमा करना है। इसके लिए ज्ञान और योग का बल जमा करें। आदि मध्य अंत को सोच समझ कर कर्म करें, जिससे सेफ रहेंगे माया से और योग भी अच्छा लगेगा। जितना योग अच्छा लगेगा, योग हमारे आसपास पवित्रता का ऑरा क्रिएट करता है और उस ऑरा के अंदर माया प्रवेश नहीं कर सकती। वो पवित्रता का कवच बन जाता है जिससे हम सेफ रहते हैं। तो अपने अंदर ज्ञान और योग का बल जमा कर पवित्रता की शक्ति बढ़ाएं। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।